Welcome to technical Jafar. आज हम देखेंगे एक ऐप की मदद से गूगल फॉर्म को कैसे क्रिएट करना है। पिछली वीडियो में मैंने दिखाया था कि mobile में ही क्रोम को यूज़ करके गूगल फॉर्म कैसे बनाना है। तो काफ़ी सारे लोगों को क्रोम पर गूगल फॉर्म क्रिएट करना नहीं आ रहा था, तो आज मैं उनके लिए सिंपल एक मेथड लाया हूँ। एक ऐप की मदद से आप उस गूगल फॉर्म को क्रिएट कर सकते हो। तो ऐप की लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो वहाँ से आप ऐप को डाउनलोड कर लेना और वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना। तो चलिए शुरू करते हैं।
फर्स्ट ऑफ ऑल हमें एक ऐप की ज़रूरत पड़ेगी। उस ऐप को डाउनलोड करने के लिए सिंपली मैं यहाँ से प्ले स्टोर में चला जाता हूँ। प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ पर सर्च करना है F O R M A double P form app. Simply ऐसे Form App करके सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद आपको सिंपली ऐप मिल जाएगा। मैं इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा, सिंपली आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो। तो सिंपली यहाँ से मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हो, जैसे ही मैं ओपन कर रहा हूँ यहाँ पर आपको सर्वे हार्ट्स और यहाँ पर google forms मिल रहा है। तो सिंपली आपको यहाँ से ऊपर google forms पर क्लिक कर देना है। google forms को क्लिक करने के बाद सिंपली आपको यहाँ से आपका ईमेल आईडी चूज़ कर लेना है। मैं यहाँ से मेरा ईमेल आईडी को चूज़ करके सिंपली ओके कर देता हूँ। सिंपली यहाँ से अलाउ मांग रहा है तो मैं इसे अलाउ कर देता हूँ। और यहाँ पर देख सकते हो सिंपली आपको एक ऐड वाला बटन मिल रहा है। सिंपली इस ऐड वाले बटन को क्लिक कर देना है। मैं यहाँ से इसे क्लिक कर देता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हो आपको कुछ बाय डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट्स भी मिल रहे हैं। मैं उस यहाँ से आपको नीचे देखना है, यहाँ आपको मिलेगा क्रिएट ब्लैंक फॉर्म। सिंपल इस क्रिएट ब्लैंक फॉर्म को क्लिक कर देना है। इसे क्लिक करने के बाद सिंपल यहाँ पर ऐड क्वेश्चन का जो आंसर वाला जो फ्लैश हो रहा है उसे क्लिक कर देना है। तो आप यहाँ पर क्वेश्चंस को ऐड कर सकते हो। फर्स्ट मैं यहाँ पर जो अनटाइटल्ड फॉर्म है उसे यहाँ पर चेंज कर देता हूँ। यहाँ पर मैं ऑनलाइन टेस्ट कर देता हूँ फॉर एग्जांपल के लिए, और डिस्क्रिप्शन के लिए मैं यहाँ पर लिख देता हूँ ऑनलाइन एग्ज़ाम। आप यहाँ पर जो चाहे डिस्क्रिप्शन लिख सकते हो, जो आपके यूज़र या फिर स्टूडेंट हैं वो आपको वह सिंपली इसको पढ़ सकते हैं। फिर उसी के बाद यहाँ से सिंपली इस ऐड वाले बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हो, आप यहाँ पर शॉर्ट आंसर, लॉन्ग आंसर और साथ ही साथ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, ऐसे ही चेक बॉक्स आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो। ड्रॉप डाउन लिस्ट अगर ऐड करना है तो वो भी यहाँ से ऐड कर सकते हो। यहाँ पर लाइन लाइनर स्केल ऐड कर सकते हो, मल्टीपल चॉइस यहाँ पर आप गाइड ऐसे आप लेना चाहते हो तो वो भी ले सकते हो। और यहाँ पर डेट ऐड करना है या फिर टाइम, और यहाँ पर ऐड सेक्शंस भी कर सकते हो। मैं यहाँ पर फर्स्ट शॉर्ट आंसर पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ शॉर्ट आंसर में मैं लिख देता हूँ your name, यहाँ पर मैं यूअर नेम कर देता हूँ। तो शॉर्ट आंसर को यहाँ से से रिक्वायर्ड कर देता हूँ। यूअर नेम को रिक्वायर्ड करने के बाद सिंपली मैं यहाँ से और एक ऐड शॉर्ट आंसर पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर यूअर क्लास कर देता हूँ। यहाँ से मैं इसे रिक्वायर्ड कर देता हूँ। फिर ऐड क्वेश्चन को क्लिक कर देता हूँ। फिर यहाँ पर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पर क्लिक कर देता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर मैं फर्स्ट एक क्वेश्चन ऐड कर देता हूँ। यहाँ पर मैं क्वेश्चन ऐड कर दे रहा हूँ फुल फॉर्म ऑफ सीपीयू। तो उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो ऐड ऑप्शन, सिंपल इस ऐड ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर मैं ऑप्शन ऐड कर देता हूँ और उसी के बाद सेकेंड ऑप्शन ऐड करना है, सिंपल यहाँ पर क्लिक कर देना है। प्रोसेसिंग यूनिट, यहाँ पर मैं यूनिट कर देता हूँ। फिर उसी के बाद सिंपली आप यहाँ पर देख सकते हो रिक्वायर्ड वाला बटन आपको नज़र आ रहा है, इसे टिक कर देना है। फिर उसके बाद सिंपली यहाँ से इस ऐड वाले बटन को क्लिक करके मैं यहाँ से शॉर्ट आंसर पर क्लिक कर देता हूँ। शॉर्ट आंसर मैं यहाँ पर एक क्वेश्चन डाल देता हूँ। यहाँ पर मैं व्हाट इज़ कंप्यूटर कर देता हूँ। तो सिंपली यहाँ पर इसे रिक्वायर्ड कर देता हूँ यहाँ से। और इसी तरह और क्वेश्चन को आपको ऐड करना है। ऐड करने के बाद सिंपली यहाँ पर इस सेटिंग वाले बटन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो, तो आप यहाँ पर देख सकते हो कलेक्ट ईमेल एड्रेसेस। अगर आप बच्चों का ईमेल एड्रेस कलेक्ट करना चाहते हो तो सिंपली इसे टिक कर सकते हो, या फिर अगर ईमेल एड्रेस की आपको ज़रूरत नहीं है तो इसे अनटिक कर सकते हो। यहाँ पर अलाउ मल्टीपल रिस्पॉन्सेस, मैं इसे रिकमेंड करता हूँ कि मल्टीपल रिस्पॉन्स के लिए अलाउ ना करें, क्योंकि बच्चा एक ही रिस्पॉन्स दे सके। फिर आप यहाँ पर देख सकते तो यहाँ पर देख सकते हो अलाउ रिस्पॉन्स टू एडिट, यहाँ पर मैं इसे डोंट अलाउ कर देता हूँ। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो शो समरी, तो मैं इसे टिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर सबमिट कर देता हूँ।
ये फ्री वाला ऐप है तो यहाँ पर एड्स थोड़े दिखा रहा है। तो यहाँ पर फाइनल लोडिंग हो रहा है। लोडिंग होने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो फॉर्म सबमिटेड, आपको यहाँ पर लिख कर आ चुका है फॉर्म सबमिटेड। और यहाँ पर आपको एक ऐड भी नज़र आ रहा है, ये जो फ्री वाला है इसलिए इसमें कुछ ऐड भी मौजूद हैं। तो आप यहाँ पर सिंपली कॉपी लिंक करके आप इसे व्हाट्सएप या फिर Facebook पर भी शेयर कर सकते हो। और फॉर्म को देखना है तो यहाँ पर व्यू फॉर्म को क्लिक कर सकते हो। यहाँ पर जैसे व्यू फॉर्म को क्लिक करने के बाद गूगल क्रोम में ओपन कर लेता हूँ मैं। अभी आप यहाँ पर देख सकते हो जो जो हमने रिक्वायर्ड मांगा था यहाँ पर रिक्वायर्ड ऐसे यहाँ पर नज़र आ रहा है, यहाँ पर स्टार वाला आइकॉन में नज़र आ रहा है। ऐसे ही यहाँ पर जो एक शॉर्ट आंसर हमने मांगा था और यहाँ पर एक मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी हमने ऐड किया था। तो यहाँ पर ऐसे आपको टेस्ट करना है कि सही से वर्क हो रहा है या नहीं। तो यहाँ से मैं सिंपली बैक चलाता हूँ, फिर से मैं जो ऐप में चलाता हूँ, आने के बाद सिंपली यहाँ से मैं बैक में आ जाता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हो हमारे ऐप में forms नज़र आ रहे हैं। तो सिंपली यहाँ पर इस फॉर्म को ऑनलाइन टेस्ट वाले को मैं यहाँ पर ओपन कर देता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ से फॉर्म स्टेटस देख सकते हो, इसे एक्टिव और इनएक्टिव भी आप कर सकते हो। तो यहाँ से इसे एक्टिव कर देता हूँ और यहाँ से फॉर्म को एडिट करना है तो एडिट भी कर सकते हो। और यहाँ पर अगर रिस्पॉन्सेज देखना है तो रिस्पॉन्स देख सकते हो और शेयर करना है तो यहाँ से भी इसकी शेयर कर सकते हो या फिर यहाँ से इस फॉर्म की लिंक को ले सकते हो। तो मैं यहाँ पर व्यू रिस्पॉन्सेज पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर अभी रिस्पॉन्सेज कुछ नहीं है इसीलिए नहीं नज़र आ रहा। सिंपली यहाँ पर व्यू फॉर्म को क्लिक कर देता हूँ और मैं यहाँ पर एक रिस्पॉन्स दे देता हूँ। सिंपली यहाँ फॉर्म ओपन हो रहा है। पहले जो हमारा फॉर्म है यहाँ पर ओपन हो चुका है। तो यहाँ पर मैं एक रिस्पॉन्स दे देता हूँ। यूअर क्लास में मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, फॉर एग्ज़ाम्पल फर्स्ट एग्ज़ाम्पल के लिए फर्स्ट लिख दे रहा हूँ। और यहाँ पर आप देख सकते हो इसका जो आंसर है मैं यहाँ से उसे टिक कर देता हूँ। और उसी के साथ व्हाट इज़ कंप्यूटर इसका भी मैं आंसर यहाँ पर दे देता हूँ। यहाँ पर मैं सबमिट पर क्लिक कर देता हूँ। सबमिट पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर अभी आपको सिंपली ऐप में चले जाना है। मैं ऐप में यहाँ पर आज गया हूँ तो यहाँ से मैं इसे एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो एक आपको रिस्पॉन्स नज़र आ रहा है। यहाँ पर व्यू रिस्पॉन्स पर क्लिक कर देता हूँ।
और यहाँ पर इंडिविजुअल पर जाकर भी आप देख सकते हो। और यहाँ पर आपको इन सभी को डाटा को एक्सपोर्ट करना चाहते हो तो सिंपली आपको यहाँ पर एक्सपोर्ट बटन भी दिया गया है। सिंपली इसे यहाँ से मैं अलाउ कर देता हूँ और इस एक्सपोर्ट पर क्लिक कर देता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हो मुझे गूगल शीट में यूअर नेम में नाम नज़र आ रहा है, यहाँ पर यूअर क्लास में क्लास नज़र आ रहा है और यहाँ पर सभी ऐसे ही आंसर्स आपको मिल जाएंगे। वेल, अभी आपको पता चल चुका है कि सिंपली एक ऐप की मदद से कैसे गूगल फॉर्म को क्रिएट करना है और बच्चों को कैसे शेयर करना है और डाटा को कैसे एक्सपोर्ट करना है। वेल, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरीके के google forms के रिलेटेड वीडियोस देखना है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नए इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।